हाथ और पैर से पसीना आना, जिन्हें हम अपने टर्म में hyperhidrosis of palms and sole कहते हैं, ये एक कंडीशन है जिसमें बहुत बार पेशेंट को थायरोटॉक्सिकोसिस, जो एक Thyroid का कंडीशन होता है, वो एसोसिएटेड होता है। तो जो भी पेशेंट्स हमारे पास आते हैं तो सबसे पहले हमें उन्हें इन्वेस्टिगेट करना है। अगर उन्हें अंडरलाइंग Thyroid है तो साथ में Thyroid की दवा चलनी ज़रूरी है, तभी वो पूरी तरह से कंट्रोल होंगे। बहुत ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जिन्हें एग्ज़ाम में लिखने में तकलीफ़ होती है और उनके सारे रिपोर्ट्स ठीक आते हैं, तो वैसे कंडीशन में हम कुछ टॉपिकल सॉल्यूशंस देते हैं जिनसे पेशेंट्स को काफ़ी आराम होता है। कुछ होम रेमेडीज़ भी होती हैं जिन्हें जिनका इस्तेमाल बताते हैं, उससे भी आराम होता है। नहीं, कुछ कंडीशन में जिसमें दवाएं नहीं सुनती है तो आयंटोफोरेसिस एक प्रोसीजर है, वो हम कराते हैं। बहुत पेशेंट्स को इतना सिवियर होता है कि कुछ नहीं काम करता है, तो उस, उसमें हमें बोटॉक्स के इंजेक्शन्स लगवाने पड़ते हैं पाम्स में।
जी। अभी मैम आपने कहा कि बहुत सारे सॉल्यूशंस होते हैं, बहुत होम रेमेडीज़ भी होती है, तो सबसे पहले तो हम मेडिकल साइंस में जो इलाज है हाथ और पैर से पसीने आने को लेकर उन पे बात कर लेते हैं।
मेडिकल साइंस में इसमें दो तरह के ट्रीटमेंट है। मेडिकल ट्रीटमेंट में एल्यूमिनियम क्लोराइड कुछ दवा है जिसे हम टॉपिकल लगाने पेशेंट्स को देते हैं। कुछ ओरल दवाएं भी दी जाती है पर उनके साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, इसलिए depending on the patient's condition and severity, कुछ पेशेंट जिनके बहुत सिवियर कंडीशन है उनमें ही हम ओरल दवा चालू करते हैं, अदरवाइज़ हम टॉपिकल से ही कंट्रोल करते हैं। और कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिन्हें एग्ज़ाम में अपीयर होना है और वो रिजेक्ट हो जाते हैं, वैसे कंडीशंस में हम बोटॉक्स के इंजेक्शन्स पे भी जाते हैं।
जी। एक ज़रूरी चीज़ मैं ये जानना चाहूँगी कि अभी आपने कहा कि इस समस्या के लिए कुछ होम रेमेडीज़ भी है, तो वो क्या है?
होम रेमेडीज़ है कि फिटकिरी, जो कि नॉर्मली हम एक बार्बर शॉप में देखते हैं वो लोग लगवाते हैं। फिटकिरी में एक केमिकल होता है जिस जिसे एल्यूमिनियम क्लोराइड कहते हैं, उसी केमिकल से कुछ दवाएं बनाई जाती है जो स्वेटिंग कंट्रोल करती है। तो जनरली हम पेशेंट्स को बताते हैं कि फिटकिरी के इस्तेमाल से भी आपका ये कंट्रोल हो सकता है, पर वो टेम्पररी रिलीफ देता है, तो एटलीस्ट जो बहुत परेशान है तो वो इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी। मैम, हाथ और पैर से पसीना आना, इसे लोग बहुत बड़ी दिक्कत नहीं समझते हैं, लेकिन क्या हाथ और पैर से पसीना आना कभी कोई बड़े इशू की तरफ इशारा कर सकता है? कुछ एंजाइटी में अगर लोग रहें तो उनके हाथ पैर से ज़्यादा स्वेटिंग आती है, ऐसा भी कुछ होता है?
हाँ, ये होता है। अभी तक पहले तो ये माना जाता था कि जो भी पेशेंट्स एंजाइटी सफ़र कर रहे हैं या कुछ भी कारण से उनमें टाइप ए पर्सनालिटी है, वो हमेशा एंग्शियस रहते हैं, तो बस उनके पैर और हाथ से ही स्वेटिंग होगी। पर अब देखा जा रहा है कि अगर वैसे नहीं भी कंडीशन है तो भी स्वेटिंग होगी, पर किसी भी पेशेंट में हमें एंजाइटी को रूल आउट करना है क्योंकि वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है। Thank you.
जी।
एक बहुत ज़रूरी चीज़ मैम मैं ये जानना चाहूँगी कि हाथ और पैर से अगर स्वेटिंग आ रही है तो लोग जल्दी उसे एक अलार्मिंग सिचुएशन नहीं समझते हैं कि डॉक्टर के पास जाना चाहिए, लेकिन स्थिति कब ऐसी हो जाए जब एक बार अपने स्किन स्पेशलिस्ट से कंसल्ट कर लेना ज़रूरी हो जाता है?
जब आपको लिखने में परेशानी हो या पैर से आपके चप्पल स्लिप कर जा रहे हैं तो वैसे कंडीशन में आपको डॉक्टर के पास जाना है, या आप नॉर्मली भी कुछ हाथ से पेंसिल होल्ड करने में भी आपको परेशानी हो रही है, अगर वो स्लिप कर जा रहा है तो आपको ज़रूर अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए।
जी।